नमस्कार, मैं हूं पीयूष शर्मा और आप देख रहे हैं next9newsnation का खास शो सत्ता। पंजाब विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी की ऐसी लहर आई कि बड़ी से बड़ी पार्टी का सुपड़ा साफ हो गया। इतना ही नहीं, वीआईपी सीट से उतरे कई दिग्गज नेताओं को भी हार का सामना करना पड़ा। इनमें कैप्टन अमरिंदर सिंह, प्रकाश सिंह बादल, नवजोत सिंह सिद्धू, विक्रमजीत सिंह मजीठिया आदि शामिल हैं। वहीं अब आम आदमी पार्टी के सीएम दावेदार भगवंत मान ने 16 मार्च को ही मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। इस बीच सरकार बनने से पहले ही प्रतिबंधित खालिस्तानी संगठन सिख्स फॉर जस्टिस पंजाब चुनाव और आम आदमी पार्टी को लेकर एक सनसनीखेज खुलासा किया है। सिख्स फॉर जस्टिस ने मुताबिक पंजाब में चुनाव जीतने के लिए आपने खालिस्तान का समर्थक वोटों को और खालिस्तान समर्थक फंडों का इस्तेमाल किया है। SFJ का कहना है कि इस चुनाव में विदेशी राष्ट्रों के फंड का भी इस्तेमाल किया गया है। वहीं आपकी तरफ से इस पर कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है। जानकारी के लिए बता दें कि सिख्स फॉर जस्टिस द्वारा जारी एक पत्र के अनुसार आपने संगठन के नाम से 17 फरवरी को एक फेक न्यूज चलाया था, जिसमें यह दावा किया गया था कि SFJ Punjab चुनाव में आपका समर्थन कर रहा है। इसके बाद SFJ ने एक वीडियो जारी कर इस दावे को खारिज कर दिया था।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੋਦੀ ਤੇ ਭਾਰਤੀ ਹਕੂਮਤ ਸੁਣ ਲੈ, ਅੱਜ 5 ਜਨਵਰੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਜ਼ਾਦ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦੀ ਮੁਹਿੰਮ ਉਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਜਦੋਂ ਤਿਰੰਗੇ ਵਾਲੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਦਿੱਲੀ ਵਾਪਸ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਤੇ ਖੰਡੇ ਤੇ ਕੇਸਰੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਅੱਜ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੋਦੀ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੰਗੇ ਪੈਰੀ ਵਾਪਸ ਭਜਾ ਦਿੱਤਾ। ਪੰਜਾਬ ਆਜ਼ਾਦੀ ਵੱਲ ਚੱਲ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਇਸ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਔਰ ਮੋਦੀ ਤੇ ਦੇਸ਼ ਸੁਣ ਲੈ, ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਹਥਿਆਰਾਂ ਨਾਲ ਆਈ ਸੀ, ਹਥਿਆਰਾਂ ਨਾਲ ਮੋੜ ਦਿੱਤੀ। ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਨ ਆਏ ਸੀ, ਪਰ ਪੰਜਾਬ ਨੇ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਢੰਗ ਨਾਲ ਮੋੜਿਆ। ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦੀ ਮੁਹਿੰਮ ਵੋਟਾਂ ਦੀ ਮੁਹਿੰਮ, ਵੋਟਾਂ ਦੀ ਹੈ, ਬੰਬਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਵੋਟਾਂ ਰਾਹੀਂ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਦੇ ਕਬਜ਼ੇ ਚੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਉਣਾ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਨੇ ਅੱਜ ਮੋਹਰ ਲਾਤੀ ਹੈ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੈਂਬਲੀ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦੀ ਮੁਹਿੰਮ ਚੱਲੇਗੀ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਪਾਰਟੀ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਾਂਗਰਸ ਚੰਨੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਸਿੱਧੂ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਬੀਜੇਪੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਇਹ ਝਾੜੂ ਵਾਲੇ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਕੇਸਰੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਖੜਿਆ ਉਹਦੇ ਤੇ ਖੰਡੇ ਦੀ ਮੋਹਰ ਲੱਗੇਗੀ ਤੇ ਤਿਰੰਗੇ ਵਾਲੇ ਜਾਣਗੇ ਦਿੱਲੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
केजरीवाल भगवंत मान करते हैं खालिस्तान का समर्थन। भारत में प्रतिबंधित आतंकी संगठन सिख्स फॉर जस्टिस ने एक पत्र जारी किया है और कहा है कि आपके समर्थन वाला फर्जी लेटर वायरल होने के बाद आप नेता राघव चड्ढा ने गुरपतवंत पन्नू को फोन किया था। पन्नू के मुताबिक राघव चड्ढा ने उससे कहा कि अरविंद केजरीवाल और भगवंत मान खालिस्तान रेफरेंडम का समर्थन करते हैं। पंजाब में अलगाववादियों के समर्थक थे केजरीवाल। इससे पहले आम आदमी पार्टी के पूर्व नेता और कवि कुमार विश्वास ने बुधवार को दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर गंभीर आरोप लगाए थे और कहा था कि केजरीवाल सत्ता में बने रहने के लिए कुछ भी करेंगे। कुमार विश्वास ने कहा था कि मैंने 2017 में पंजाब चुनाव के दौरान केजरीवाल से कहा था कि हाशिए के तत्वों, अलगाववादियों और खालिस्तानी आंदोलन से जुड़े लोगों का समर्थन न लें। हालांकि उन्होंने कहा कि इसे प्रबंधित किया जाएगा, चिंता ना करें। कुमार विश्वास ने कहा कि अरविंद केजरीवाल ने मुझसे कहा था कि मुझे पंजाब का सीएम बनना है या फिर खालिस्तान का प्रधानमंत्री बन जाऊंगा। क्या पंजाब चुनाव में SFJ ने दिया आपको समर्थन? इससे पहले सिख्स फॉर जस्टिस का एक लेटर सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा था, जिसमें दावा किया जा रहा था कि सिख्स फॉर जस्टिस ने पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार बनने का समर्थन दिया है। इसके साथ ही दावा किया जा रहा है कि संगठन ने भगवंत मान को आपका सीएम फेस बनाए जाने की अपना समर्थन दिया है।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇੱਕ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਸਿੱਖਸ ਫਾਰ ਜਸਟਿਸ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਚਿੱਠੀ ਕੱਢੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਸਿੱਖਸ ਫਾਰ ਜਸਟਿਸ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਵੋਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। This is a fake letter. ਇਹ ਝੂਠੀ ਚਿੱਠੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਤੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦੇ ਸਾਥੀਆਂ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਕੱਢੀ ਹੈ। ਸਿੱਖਸ ਫਾਰ ਜਸਟਿਸ ਭਾਰਤ ਦੇ ਸੰਵਿਧਾਨ ਵਿੱਚ ਤੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਉਸ ਲੀਡਰ ਜਾਂ ਪਾਰਟੀ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੀ, ਨਾ ਸਾਥ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਹੇਠ ਇਹ ਵੋਟਾਂ ਲੜਦੇ ਪਏ ਹੈ। ਇਹ ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਸਿੱਖਸ ਫਾਰ ਜਸਟਿਸ ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ਭਾਰਤ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਮੁਹਿੰਮ ਚਲਾ ਰਹੀ ਹੈ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦੀ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਜਲਦ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਇਸ ਝੂਠੀ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਬਚੋ। ਇਹ ਆਮ ਆਦਮੀ ਨਹੀਂ, ਝੂਠ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਸੁਨੇਹਾ ਹੈ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਤੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੂੰ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਕਾਤਲ ਹਕੂਮਤ ਦਿੱਲੀ ਵੱਲੋਂ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਆਇਆ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਇੰਦਰਾ ਸੀ, ਚਾਹੇ ਮੋਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਤੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ, ਜਿਸ ਭਾਸ਼ਾ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰੋਗੇ ਉਦਾਂ ਹੀ ਮੋੜ ਦਿਆਂਗੇ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨਾਂ ਸੁਨੇਹਾ, 20 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਹਰ ਪੋਲਿੰਗ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੇ, ਹਰ ਪੋਲਿੰਗ ਬੂਥ ਤੇ ਕੇਸਰੀ ਤੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਦਾ ਨਾਰਾ ਲਗਾ ਦਿਓ ਤੇ ਇਹ ਝਾੜੂ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਝੂਠ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ, ਯਮੁਨਾ ਪਾਰ ਲਗਾ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
पंजाब और हिमाचल में खालिस्तान। हिमाचल प्रदेश में इस साल विधानसभा चुनाव होने हैं। इससे पहले पंजाब के एक नेता ने खालिस्तान के समर्थन में ट्वीट कर नया विवाद खड़ा कर दिया था। दरअसल खुद को हिमाचल प्रदेश में आपका सोशल मीडिया इंचार्ज बताने वाले हरप्रीत सिंह बेदी ने ट्विटर पर खालिस्तान के समर्थन में एक के बाद एक कई ट्वीट किए। इतना ही नहीं, उन्होंने खालिस्तान की मांग करने को संवैधानिक अधिकार भी बताया। हरप्रीत सिंह बेदी ने ट्वीट करके कहा कि खालिस्तान की मांग संविधान के मुताबिक है, तो यह क्या गलत कैसे है। इतना ही नहीं, उन्होंने एक अन्य ट्वीट में कथित तौर पर रिपब्लिक ऑफ खालिस्तान की करेंसी की फोटो भी शेयर की। हालांकि बाद में उन्होंने ट्वीट डिलीट कर दिया था। स्क्रीनशॉट शेयर होने के बाद उन्होंने ट्विटर अकाउंट भी डिलीट कर दिया। गुरपतवंत पन्नू ने लेटर को बताया फर्जी। सिख्स फॉर जस्टिस का लेटर वायरल होने के बाद गुरपतवंत पन्नू ने इसे फर्जी करार दिया है और वीडियो शेयर कर सच्चाई बताई है। इसके साथ ही पन्नू ने केजरीवाल को झूठा करार दिया। वायरल होने पर ट्वीट को किया डिलीट। खास बात यह है कि खुद को आम आदमी पार्टी का सोशल मीडिया इंचार्ज बताने वाले हरप्रीत सिंह बेदी ने ट्वीट सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद अपना ट्विटर अकाउंट ही डिलीट कर दिया था। उधर बीजेपी ने आरोप लगाया है कि हरप्रीत सिंह बेदी आप नेता हैं, वह दशकों से खालिस्तान का समर्थन कर रहा है। बीजेपी ने इस मामले में अरविंद केजरीवाल पर निशाना साधते हुए माफी मांगने की अपील की है। बीजेपी महासचिव त्रिलोक जामवाल ने कहा कि आपका राष्ट्र विरोधी एजेंडा एक बार फिर सामने आ गया है। राष्ट्र विरोधी ताकतों न सिर्फ पंजाब में सिर ऊंचा किया है, बल्कि अब हिमाचल में भी इस तरह की मांग उठाने लगी है। आपके नेता हरप्रीत सिंह बेदी को पार्टी से निकाला। उधर हिमाचल प्रदेश आपने सफाई देते हुए कहा कि हरप्रीत सिंह बेदी के विचार निजी हैं, यह पार्टी की विचारधारा के खिलाफ हैं। बेदी को पार्टी से निकाल दिया गया है। हालांकि अभी प्रशासन ने इस मामले में कोई भी कदम नहीं उठाया है। इससे पहले खालिस्तानी झंडा और स्टिकर लगाए पंजाब में से हिमाचल आ रहे एक वाहन का चालान काटा गया था। प्रतिबंधित खालिस्तानी संगठन सिख्स फॉर जस्टिस ने हाल ही में धमकी दी थी कि वह शिमला में खालिस्तानी झंडा फहराएगा। इसके बाद से खालिस्तान समर्थन वाले वाहनों को राज्य में प्रतिबंधित कर दिए गए हैं। इससे पहले गुरपतवंत सिंह पन्नू ने दावा किया था कि अरविंद केजरीवाल की मंडी जनसभा के दौरान खालिस्तानी झंडे बांटे गए थे। हालांकि प्रशासन और आपने इन आरोपों से खारिज कर दिया गया था। sidhu moosewala की बदमाशों ने गोली मारकर की हत्या। 28 साल के पंजाबी सिंगर sidhu moosewala की बदमाशों ने गोली मारकर हत्या कर दी थी। मामले में पुलिस ने अपनी जांच शुरू कर दी है। मीडिया रिपोर्ट्स हैं कि हत्या की जिम्मेदारी कुख्यात गैंगस्टर गोल्डी बराड़ ने ली है। कांग्रेस नेता मूसेवाला का सिंगिंग और राजनीति में के अलावा विवादों से भी गहरा नाता है। खालिस्तान समर्थक जरनैल सिंह भिंडरावाले का महिमा मंडन कर चुके मूसेवाला कई बार बुरी तरह फंसे हैं। AK-47 rifle के साथ ट्रेनिंग करते हुए भी उनका एक वीडियो सामने आया था। एक बार फिर तो उनके गीत पर सिख समुदाय भड़क उठा था और श्री अकाल तख्त ने पेश होने का आदेश दिया था।
जानिए कब कब विवादों में आए थे। पंजाबी सिंगर sidhu moosewala अब इस दुनिया में नहीं रहे। आज मानसा जिले के जवार के गांव में बदमाशों ने उन्हें गोली मार दी। गंभीर हालत में उन्हें अस्पताल ले जाया गया, लेकिन जान नहीं बच सकी। मूसेवाला की मौत की खबर के सामने आने से फैंस हैरान हैं और सोशल मीडिया पर अपने चहेते सिंगर को श्रद्धांजलि दे रहे हैं। फैंस के साथ ही कुछ सेलेब्स ऐसे भी हैं जिन्होंने सिद्धू मूसेवाला की मौत पर हैरानी जताई है और उन्हें श्रद्धांजलि दी है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने मूसेवाला की मौत पर दुख जताया है। गोल्डी बराड़ ने ली हत्या की जिम्मेदारी। मीडिया रिपोर्ट्स की है कि सिद्धू मूसेवाला पर जवाहर के गांव में 30 राउंड फायरिंग की गई थी। जानकारी सामने आई है कि मूसेवाला की हत्या की जिम्मेदारी गैंगस्टर गोल्डी बराड़ ने ली है। गोल्डी बराड़ कनाडा में रहता है। बताया जा रहा है कि बराड़ ने हत्या की साजिश रची थी। काफी समय से मिल रही थी धमकियां। बताया जा रहा है कि सिद्धू मूसेवाला को काफी समय से धमकियां मिल रही थी। इसके अलावा शनिवार को ही पंजाब की भगवंत मान सरकार ने मूसेवाला समेत 424 शख्सियतों से पुलिस सुरक्षा हटाने का फैसला लिया था। जरनैल सिंह भिंडरावाले का महिमा मंडन। sidhu moosewala अपने बेहतरीन गानों के लिए जाने जाते हैं और उनकी तगड़ी फैन फॉलोइंग है, लेकिन बेहतरीन गानों के साथ साथ उनका विवादों से साथ चोली दामन का साथ रहता है। दिसंबर 2020 में मूसेवाला ने एक गीत पंजाब रिलीज किया था, जिसके आते ही विवाद खड़ा कर दिया, क्योंकि इस गीत में मूसेवाला ने खालिस्तान समर्थन जरनैल सिंह भिंडरावाला का महिमा मंडन किया था।
ਲਾਇਆ ਕਹਿੰਦੇ ਸੰਤ ਭਿੰਡਰਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਮੈਂ ਗਾਇਆ। ਮੇਰੇ ਕੋਲੇ 2009 ਚ ਬੁਲਟ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਹਜੇ ਤੱਕ ਬੱਬਰ ਖਾਲਸਾ ਸਟਿੱਕਰ ਉਹਦੇ ਤੇ। ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੰਤਾਂ ਖਿਲਾਫ ਮੈਂ ਗਾਇਆ। ਕਮਾਲ ਹੈ ਯਾਰ, ਸੋਚ ਸੋਚ ਸੁਧਾਰੋ। ਅਸੀਂ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ, ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਗਾਵਾਂਗੇ।
AK-47 rifle के साथ ट्रेनिंग। 4 मई 2020 को मूसेवाला के वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुए थे, जिसमें वो AK-47 rifle के साथ ट्रेनिंग करते हुए दिख रहे हैं। इस वीडियो में एक पुलिस अधिकारी भी दिखाई दिया है। इसके बाद तत्कालीन राज्य सरकार ने 6 पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया था। सिख समुदाय को किया आहत। sidhu moosewala ने एक बार फिर विवाद में गिर गए थे, जब उन्होंने अपने गीत में सिख इतिहास में सुनहरे अक्षरों पर टिप्पणी की थी। इस गीत से सिख समुदाय में गुस्सा भड़क गया था और श्री अकाल तख्त द्वारा मूसेवाला को पेश होने का आदेश जारी हुआ था। इसके बाद SFJ ने एक और पत्र जारी कर दावा किया था कि जब फेक न्यूज वाले बात को खारिज कर दिया था, तब 18 फरवरी को उन्हें एक फोन आया था। फोन करने वाला इंसान खुद को आपका प्रवक्ता राघव चड्ढा बता रहा था। उस शख्स ने संगठन से कहा कि एक फेक न्यूज की जिम्मेदारी वे ले। इसके लिए शख्स ने पैसे की पेशकश की और यह भी वादा किया कि आप जब पंजाब की सत्ता को संभालेगी तब वे खालिस्तान जनमत संग्रह के समर्थन में पंजाब विधानसभा में एक प्रस्ताव पारित कराएंगे। फिलहाल सत्ता में इतना ही। आप देखते रहिए next9newsnation.